हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आ गई हूँ मैं फिर से बिग बॉस के एक और एपिसोड का रिव्यू करने के लिए। तो चलिए बात करते हैं कि आज के एपिसोड में क्या कुछ हुआ। सबसे पहले शुरुआत होती है और अर्चना को डर लग जाता है। किस बात का? अर्चना को डर लगता है कि भैया सृजिता ने मुझे बद्दुआ दी है और मुझे बद्दुआओं से बड़ा डर लगता है। अर्चना सीरियसली ये आप बात कर रही हो बद्दुआओं की? क्योंकि हमने तो देखा है कि बद्दुआ देने में सबसे नंबर वन पे आप हो। हम्म? लेकिन आपको डर लग रहा है तो पहले वो चीज़ें ही मत करो ना जिससे आप खुद ही डर जाओ। तो वो चीज़ें तो आपको नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन आपने पहले वो सारी चीज़ें कर दी हैं और फिर बाद में आपको ये डर लग रहा है कि सृजिता ने कहा है कि अगर मैं घर से बाहर हो गई तो तुम्हारी वैसे बाहर हो रही हूँ, और अगर मैं बाहर हो गई तो मैं तुम्हें बहुत बददुआएँ दूंगी, तो तुम्हें डर लग रहा है। अर्चना, आपको अपने ना लैंग्वेज पे, आपको अपने वर्ड्स पे थोड़ा सा कमांड रखना चाहिए और अगर आपको डर लगता है तो आपको सामने वाले की भी सोचनी चाहिए कि सामने वाले को भी बुरा लग सकता है। तो ये रही अर्चना की बात। सबसे पहले हम बात करते हैं कि नॉमिनेशन हो गया है भैया, ये हम लोग सोच रहे थे क्रिसमस पे कोई बाहर नहीं जाएगा तो क्रिसमस पे अंकित गुप्ता को बाहर कर दिया। अभी हम सोच रहे थे न्यू ईयर पे भी शायद हो सकता है कोई बाहर ना जाए, न्यू ईयर पे फिर से इन्होंने विकास को भी बाहर कर दिया। देखो, विकास मुझे ना स्ट्रांग लग रहा था, ऐसा लग रहा था कि वो अगर डे वन से आता तो उसका गेम बहुत ही अलग होता, लेकिन यहाँ वो बीच में आया और बीच में आने की वजह से उसके जो गेम का मतलब कोई उसके साथ इन्वॉल्व ही नहीं होना चाहता था, कोई उसके साथ बात ही नहीं करना चाहता था, तो ऐसा सब कुछ हुआ और विकास अपना गेम दिखा नहीं पाया। हालांकि जितना वो दिखा सकता था उसने प्रूफ किया कि अगर वो डे वन से आता तो वो बहुत अच्छा खेल सकता था, लेकिन वो डे वन से नहीं आया तो वो इन लोगों के साथ ज़्यादा इन्वॉल्व ही नहीं हो पाया, क्योंकि वो छोटी-छोटी बातों में सबके साथ जाके बैठ नहीं रहा था, सबके साथ जाके चीज़ें नहीं कर रहा था, तो उसको ये भी थोड़ी सी प्रॉब्लम थी। वो अपने में रहने वाला इंसान ज़्यादा था, लेकिन विकास कुछ भी कहो मुझे स्ट्रांग लगता था और विकास अभी शो से बाहर हो चुका है। तो ये है खबर। अच्छा, उसके बाद हम बात करते हैं कि शिव ठाकरे, क्या खेले हो भाई आज तुम, कमाल कर दिया शिव ने आज। आज दिखा दिया शिव ने कि जो विनर वाली क्वालिटी लोग उसके में देखते हैं वो वाकई में विनर वाली क्वालिटी है। देखो, शिव मस्ती मजाक भी करता है, शिव अगर कोई परेशान होता है तो उसके पास भी जाता है, उसके सर पे जिस तरीके से वो हाथ फेरता है अपना, अगर कोई फ्रेंडशिप दिखाता है तो उसके साथ पक्की वाली फ्रेंडशिप दिखाता है, अगर कोई दुश्मनी करता है तो उसके साथ वो पक्की वाली दुश्मनी करता है। तो मतलब शिव हर चीज़ में हंड्रेड परसेंट देता हुआ नज़र आता है, है ना। वो मज़े भी करता है अब्दू के साथ, उसका फन जोन भी है, तो शिव को देख के बहुत मज़ा आता है। और शिव ये प्रूफ कर दिया आज उसने कि वो विनर है, है ना। भले ही हमें इस बात को हम साइड में रख दें कि कलर्स के फेस को ये लोग विनर बनाते हैं, लेकिन ऑडियंस के लिए शिव विनर है क्योंकि उसके अंदर वो सारी क्वालिटीज़ है। आज जिस तरीके से उसने शालीन को एक्सपोज किया है, शालीन अपनी ही बात में फंसते हुए हमेशा नजर आते हैं। मतलब शालीन को क्लियरिटी ही नहीं है कि शालीन को करना क्या है। भैया एक तरफ तुम Sumbul को नॉमिनेट करते हो, करते हो, दूसरी तरफ तुम ये कहते हो कि Sumbul वीक है, तीसरी तरफ तुम ये कहते हो कि Sumbul को बच जाना चाहिए। टीना के नॉमिनेट करने पे तुम ये पूछते हो कि तुमने Sumbul को नॉमिनेट क्यों किया, Sumbul को नहीं करना था। आप खुद क्या चाहते हो शालीन, खुद क्या चाहते हो आप? आपको पता ही नहीं है कि एग्जैक्ट आप चाहते क्या हो। और उसी तरीके से आज Shiv ने शालीन को expose किया है और बहुत अच्छा किया है कि भाई अगर लड़ना है, अगर कुछ कहना है तो मुंह पे बोलो, पीठ पीछे बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। जो भी हो मुंह पे बोलो, मुंह पे बोलोगे तो हम जवाब देंगे और हमें समझ में आएगा कि तुमने क्या बोला है। तुम पीठ पीछे कुछ बोलते हो, मुंह पे आके कुछ बोलते हो, यार कम से कम अपने वर्ड्स पे खड़े तो रहो, जो बोल रहे हो उसको एक्सेप्ट करो कि हाँ तुमने ये बोला है। और जिस तरीके से आज Shiv ने बोला Sumbul को कि Sumbul लड़ाई को बीच में मत छोड़ और जा उसको समझा के आ कि तू किसी से डरती नहीं है। और फिर Sumbul ने जाके जो उसको बताया है कि Shalin Bhanot तुम ये मत समझो कि तुम किसी को भी बताओगे कि तुम कमज़ोर हो, तुम स्ट्रांग हो, तुम होते नहीं हो कोई कि, कि तुम बताओगे कि मैं स्ट्रांग हूँ कि मैं कमज़ोर हूँ। मुझे खुद पता है कि मैं स्ट्रांग हूँ कि मैं कमज़ोर हूँ। और जिस तरीके से शालीन कर रहा था, Sumbul तुम रो दोगी, Sumbul तुम रो दोगी, ये तरीका क्या था शालीन? ये कौन सा तरीका था Sumbul तुम रो दोगी? वो कह रही है कि मैं नहीं रोने वाली हूँ और अब मैं कभी भी नहीं रोने वाली। और वो Sumbul ने जो लास्ट में लाइन बोली कि किसी को इतना भी मत रुलाओ कि उसकी आंख के आंसू सूख जाए, उसकी आंख का पानी सूख जाए। और Shalin Bhanot आपने यही किया है, आपने शुरू से लेकर के अभी तक, अभी तक नहीं मतलब जब तक आप कर सकते थे आपने Sumbul को यूज़ किया है। लेकिन Sumbul अब अलग हो गई, अब किनारे हो गई है और आप हर बार उससे बात करने की ट्राई करते हो, ये हम सभी ने भी देखा है, आप उससे बात करने की ट्राई करते हो। Sumbul पता नहीं आपसे बात करने की ट्राई करती है या नहीं करती, हमने तो नहीं देखा, लेकिन आप जाते हो, आप बात करते हो तो Sumbul को रिस्पॉन्ड करना पड़ता है, लेकिन Sumbul आपसे बात करने में इंटरेस्टेड बिल्कुल भी नहीं है। वही टीना ने भी आज शा-, शालीन को expose किया कि भैया ये खुद क्या चाहता है इसको पता नहीं है। कभी ये कहता है कि Sumbul को नॉमिनेट क्यों किया, अभी जब नॉमिनेट हो गई, बच गई Sumbul, तो कहता है कि Sumbul तो कमज़ोर है, Sumbul तो इस घर में रहने के लायक नहीं है। तो शालीन वाकई में अपनी ही बातों में बहुत ज़्यादा फंसता हुआ नज़र आता है, है ना। तो ये रही शालीन की बात। अच्छा, आज हम प्रियंका की भी तारीफ़ करेंगे कि प्रियंका ने जो बनाया था अपना हेडलाइन, निमृत अकेली कभी ना खेली, वाकई में ये बात तो बिल्कुल सच है। डे वन से निमृत उस घर में जब से गई हैं उनको किसी ना किसी के सहारे की ज़रूरत पड़ी है। पहले वो गौतम के सहारे खेलती थी, गौतम सौंदर्या के पास चला गया तो उनको कितनी दिक्कत होने लग गई थी। फिर उन्होंने अपना एक ग्रुप बनाया, Shiv के ग्रुप में गई और वहाँ पर Shiv लोग के साथ वो खेलने लग गई। तो ये बात बिल्कुल फैक्ट थी। और अर्चना ने भी आज अपना जो दिमाग लगाया है, अर्चना को पता था कि ये लोग पहले निमृत को बचाने की ट्राई करेंगे, अगर निमृत नहीं बचती है तब ये Sumbul को बचाने की ट्राई करेंगे।
तो अर्चना ने अपना दिमाग लगाया कि मैं नंबर वन पे जाऊंगी, कि मैं पहली एडिटर बन के जाऊंगी, और अपने साथ वो स्टैन को भी लेके गई, क्योंकि उसको पता था कि स्टैन ज़्यादा चालाकियां नहीं कर पाता, उसको ज़्यादा चीज़ें इतनी इन्वॉल्व नहीं हो पाता है वो गेम में। तो इसलिए वो स्टैन को अपने साथ लेके गई और स्टैन के साथ गई। और वहाँ पे जब प्रियंका ये हेडलाइन लेके आई कि निमृत अकेली कभी ना खेली, तो अर्चना समझ गई थी कि भैया यही निमृत का पत्ता साफ करना होगा, नहीं तो आगे मुझे मौका ये लोग नहीं देंगे, और आगे जब मौका नहीं मिलेगा तो निमृत सेव हो सकती है। तो उसने वहीं सबसे पहले ही निमृत को आउट किया, और निमृत को आउट करके उसने ये बता दिया कि भैया मुझे निमृत को हटाना था, क्योंकि जिस तरीके से उसने ये कहा यार मुझे Sumbul के लिए बुरा लगता है, सौंदर्या से बैठ के अर्चना ये बात कर रही थी कि यार मुझे Sumbul के लिए बुरा लगता है, रोटी उन लोग के लिए ये बनाए, खाना उन लोग के लिए Sumbul बनाए, सब कुछ Sumbul करे, और, और जब सेव करने की बात आती है तो ये लोग निमृत को करेंगे, तो मैं ना होने दे रही निमृत को सेफ। और वाकई में अर्चना ने ये करके दिखाया कि उसने निमृत को नॉमिनेट कर दिया और बाद में Sumbul ही सेफ हुई है। उसको ये था कि सौंदर्या सेफ हो जाए। उसने जाके साजिद सर से भी बात करी कि साजिद सर देखो निमृत की भी फ़ैन फॉलोइंग है, Sumbul की भी फ़ैन फॉलोइंग है, सौंदर्या की फ़ैन फॉलोइंग नहीं है। उसने ये भी कहा कि सर मुझे पता है कि मेरी भी फ़ैन फॉलोइंग इतनी नहीं है जितनी कि इन टीवी वालों की है, सर आपकी भी फ़ैन फॉलोइंग इतनी नहीं है। अर्चना ने अपने बातों बातों में ये कह दिया। अच्छा साजिद खान को फिर इतना ज़्यादा बुरा लग गया कि अर्चना ने ये कैसे कह दिया कि मेरी फ़ैन फॉलोइंग नहीं है। साजिद खान तो दिल पे लेके बैठ गए और वो कहते हैं कि मेरी फ़ैन फॉलोइंग नहीं है, ऐसा हो सकता है क्या? सभी से जाके पूछ रहे हैं मेरी फ़ैन फॉलोइंग नहीं है, लोग मुझे फॉलो नहीं करते हैं, मैं तीस सालों से टीवी पे बैठा हुआ हूँ, तीस सालों से लोग मुझे जानते हैं। अरे सर गलतफहमी में जी रहे हो आप, है ना, गलतफहमी में जी रहे हो। आपकी फ़ैन फॉलोइंग अच्छी होती है क्योंकि आपके अंदर ह्यूमर है, आप बहुत अच्छी अच्छी बातें भी करते हो, लेकिन जिस तरीके का बिहेव आप Sumbul के साथ करते हो वो आपको लगता है कि आपको आपकी फ़ैन फॉलोइंग बनने देगी? जो लोग आपके साथ जुड़ते हैं फिर वो दूर हो जाते हैं कि आप Sumbul को कितना कुछ सुनाते हो। हालांकि आप वो मस्ती में करते होगे, मजाक में करते होगे, लेकिन जो बाहर बैठी जनता है उसको Sumbul के लिए बुरा लगता है। Sumbul अपने लिए स्टैंड आउट नहीं कर पाती है, Sumbul आपके आगे नहीं बोल पाती है कि सर मुझे मत कहो, मुझे बुरा लग रहा है। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि आपको समझ में नहीं आता है। आपको भी तो कहीं ना कहीं इस बात का रियलाइजेशन होता होगा कि Sumbul को बुरा लग रहा है, यार मैं ना करूँ। आज Shiv ने बहुत अच्छे तरीके से Sumbul को समझाया कि Sumbul देख, मैं भी ऐसी कभी कोई बात करता होऊंगा जिससे तुझे तकलीफ होती होगी, तो तू वहाँ बोल सकती है कि Shiv ये बातें मत कर, मुझे बुरा लग रहा है। ऐसे ही तू अगर किसी के आगे बोलेगी नहीं, किसी को बताएगी नहीं कि तुझे कौन सी बात बुरी लग रही है, कौन सी बात अच्छी लग रही है, तो किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। तो जब तुम्हें बुरा लगे तो तुम बुरा को बुरा कहो कि भैया मेरे मेरे को बुरा लग रहा है, तुम ये बात मत करो। स्पेशली वो साजिद साजिद की ही बात कर रहा था, लेकिन वो नाम नहीं ले रहा था कि वो साजिद की बात कर रहा है, है ना। तो यहाँ भी Shiv मुझे बहुत सही लगा है कि उसको भी देखो, कभी भी आपने नोटिस किया हो जब आ, साजिद खान बैठ के Sumbul का मजाक बना <coughs> एक आँख में पानी आ गया यार। सॉरी सॉरी, अचानक से सॉरी। एक तो मेरा फ़ोन भी हैंग हो गया ना, मैं चाहती तो उसको पॉज कर सकती थी, पॉज भी नहीं कर पाई मैं, सॉरी है ना, सॉरी। अचानक से खांसी आने लग गई। हाँ तो मैं क्या बोल रही थी, मैं ये कह रही थी कि आ, आपने अगर नोटिस किया हो तो जब भी साजिद बैठ के Sumbul का मजाक बना रहे होते हैं स्टैन के साथ, स्टैन भी बैठा होता है वहाँ पे Shiv रिएक्ट तक नहीं करता है, वो हंसता भी नहीं है। बहुत रेयर ही वो हंसा होगा, नहीं तो वो हंसता भी नहीं है क्योंकि उसको बुरा लग रहा होता है। लेकिन वो पता नहीं क्यों आवाज़ नहीं उठा पाता, पता नहीं क्यों वो कह नहीं पाता कि साजिद सर मत करो, उस बच्ची को बुरा लग रहा है। वो कह नहीं पाता इस बात को, लेकिन वो हंसता नहीं है क्योंकि उसको खुद भी अंदर ही अंदर बुरा लग रहा होता है कि यार ये क्या कर रहे हैं। लेकिन Shiv को थोड़ा सा बोलने की ज़रूरत है क्योंकि देखो भाई Shiv, अगर तुम बोलोगे ना साजिद के आगे भी तो बहुत अच्छे लगोगे और ऑडियंस को और ज़्यादा पसंद आओगे। वैसे भी तुम आज जो तुमने करामात करके दिखाया है ना, आज जिस तरीके से तुम खेले हो, आज जिस तरीके से तुमने शालीन को expose किया है कि भैया जो मुंह पे है वही बोलो, पीठ पीछे बात करने की ज़रूरत नहीं है। तो शालीन को जिस तरीके से expose किया है वहीं से Shiv आज बहुत दमदार लगा है, बहुत मज़ा आया है Shiv को देख करके, है ना। तो और हम इसके बारे में भी बात करेंगे कि आज जो फेक फाइट हुई है विकास की और शालीन की, लोगों को कहीं ना कहीं ये फेक फाइट लग रही है। घर के अंदर भी बोला है लोगों ने कि यार ये फेक था, ये सिर्फ कैमराज के लिए था, विकास नॉमिनेटेड है इसलिए उसने ये फाइट करी है। लेकिन आप लोग मेरे को सच्ची बताना, आप लोग को भी क्या ये फाइट फेक लगी है? मुझे नहीं लगी है, मुझे ये फाइट जेन्युइन लग रही थी क्योंकि विकास बाथरूम में था और वो आवाज़ें लगा के शालीन को तीन बार उसने कहा कि तू सब्जी और एक जाके दे दे टीना को। उसके बाद शालीन ने सुना भी है और शालीन बोला कि ठीक है मैं दे देता हूँ, और बाद में शालीन आके नहीं दिया है। और शालीन जिस तरीके से चढ़ रहा था और आंखें दिखा रहा था अपनी विकास को, विकास ने उसको सही जवाब दिया, बहुत परफेक्ट जवाब दिया है। विकास यार थोड़े दिन और रहता ना तो बहुत अच्छा गेम खेल सकता था, लेकिन पता नहीं क्यों Bigg Boss ने विकास को मतलब घर के अंदर मर्ज ही नहीं होने दिया। पहले ही जब एक बार उसने Shiv के बारे में बोला तो Bigg Boss ने सबके आगे उसको बैठ के बोल दिया कि आप बैठ के चुगली कर रहे हो यहाँ पे। तो विकास का मोराल भी वहीं से थोड़ा सा डाउन हो गया था, नहीं तो विकास मुझे बहुत स्ट्रांग लगता था। और जो फाइट हुई है शालीन और विकास की, मुझे वो कहीं से भी फेक नहीं लगी। घर के अंदर बैठे लोग भी कह रहे थे यार ये फेक फाइट हो रही है, और बिग बॉस ने स्पेशली बोला है कि भैया ये जो शालीन और निमृत और प्रियंका को बुला करके शालीन और विकास की जो फाइट हुई है, ये फाइट कैसी थी? तो प्रियंका को कहीं ना कहीं ये फेक नहीं लग रही थी, लेकिन बिग बॉस के कहने पे उसने कहा अच्छा तो ये बात है, मतलब टीना ये करवा रही है। तो प्रियंका को शायद ऐसे समझ में आया, लेकिन मुझे नहीं लगी ये फाइट फाइट फेक है। स्पेशली विकास की अगर मैं बात करूँ तो विकास की तरफ से बिल्कुल नहीं लगी मुझे। अच्छा, उसके बाद बिग बॉस ने प्रियंका और निमृत को बुलाया और कहा कि जो आप दोनों की दुश्मनी है, बिग बॉस कहना क्या चाहते थे? बिग बॉस ये कहना चाहते थे क्या कि आप टॉप टू में आप दोनों ही हो, क्योंकि आप दोनों के बीच में ही दुश्मनी है, कि मुझे ये दुश्मनी बहुत पसंद आती है, सच्ची दोस्ती भी पसंद आती है और सच्ची दुश्मनी भी पसंद आती है। तो निमृत का गेम मुझे इतना तो नहीं लगता कि वो टॉप टू में खड़े होने के लायक है। अगर शिव और प्रियंका की हम बात करें तो वो हम मान सकते हैं, और टॉप टू में हम प्रियंका और शिव को ही देख रहे हैं। लेकिन अगर निमृत वर्सेस प्रियंका हो गया तो हमें लगेगा कि यार शिव के साथ नाइंसाफ़ी हुई है, क्योंकि शिव निमृत से तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, है ना। जिस तरीके से उन्होंने सुम्बुल के बारे में बोला है बिग बॉस ने कि आज बचा कौन है, आज सेव कौन हुआ है, तो सुम्बुल ही है। तो सुम्बुल हुई है तो ये सोचने वाली बात है आप लोग के लिए, मतलब प्रियंका और निमृत आप दोनों खुद नहीं सेव हुई हैं और Sumbul सेव हो गई, तो क्या मतलब था बिग बिग बॉस का? सुम्बुल नहीं होनी चाहिए थी सेव। तो बिग बॉस भी कहीं ना कहीं ना घुमाते फिराते हुए नज़र आ रहे हैं और इन लोगों को स्पेशली बुला करके ये सारी बातें कही गई हैं। और प्रियंका को ये बोला गया है कि आप कहती हैं कि आपको अप्रिशिएशन नहीं मिलता है, तो ये आप समझ लीजिए कि आप आपके लिए अप्रिशिएशन था। तो मतलब सुम्बुल सेफ हो गई, इससे प्रियंका को प्रॉब्लम होनी चाहिए, और विकास और शालीन की जो फाइट है वो फेक है, इससे प्रियंका को प्रॉब्लम होनी चाहिए। मतलब बिग बॉस के मेरे हिसाब से कहने का ये मतलब था कि जो शालीन है उससे तुम दूरी बना के रखो, उससे दूर रहो। मुझे जहाँ तक ये समझ में आया यही मतलब था बिग बॉस का। तो ये सब कुछ हुआ है बिग बॉस के घर के अंदर, और विकास को घर से कर दिया इन लोगों ने घर से बाहर, और सलमान सर अर्चना की क्लास लगाते हुए नजर आ रहे हैं। अब देखते हैं कि अर्चना की कैसी क्लास लगती है और अर्चना उस क्लास के बाद कितना सुधरती है। तो ये सब कुछ कहा, अर्चना को धमकी भी दी है कि भैया एक बार मैं अगर तुमको वापस ला सकता हूँ तो तुमको वापस भेज भी सकता हूँ। तो देखते हैं, शालीन की भी क्लास लगती हुई तो नज़र आ रही है और शालीन बोलते हुए भी नज़र आ रहे हैं। तो वो सब तो जब एपिसोड देखेंगे तभी ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी कि क्या कुछ हो रहा है। आप मेरे चैनल पे आए हो तो लाइक से सब्सक्राइब करके जाना और कमेंट करके बताना कि शिव ठाकरे को देख के आज आपको मज़ा आया या नहीं आया, और आप विनर किसको देखते हो शिव और प्रियंका में से, ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलती हूँ मैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और बाय।